बीवी से दुनिया में आज देखिये मध्य प्रदेश की राजनीती में कहां खड़े हैं मुसल्मान मध्य प्रदेश की राजनीती में क्यू पिछड़ता महसूस कर रहा है मुसलिम समुदाय विदान सभा में लगातार घर्टे मुसलिम प्रतिन दित्व की क्या है वचा और समुदाय की क्या है शिक्वा काव स्टोरी में खास रिपूर्ट स्वागत आपका बीवी सी दुनिया में मैं आपके साथ पाइल भुयन मर्दि प्रदेश के मुसल्मान समुदाय की क्या है शिकायत इसकी बात काव स्टोरी में लेकिन पहले हेडलाइन्स अमेरिका के हवाई दूइप में लगी विनाशकारी चंगल की आग में अब तक 55 लोगों की मौत माउई दूइप के में सेक्डों लोग लापता हजारों विस्थापित हवाई के गवर्नर के मताबिक माउं में हुए नुकसान की भरपाई में लग सकते हैं कई साल और अर्बो डॉलर यूरोप पहुंचने के चाहा में भूम अद्धिसागर पार करने वाले प्रभासियों की संख्या पिछले साल के मुकाबले इस साल हुई दो गुनी दे यूरोपेन यूनियन स्बॉर्डर एजिंसी फ्रन्टिक्स का दावा मिस्टर पापुआ यूगिनी और आईवरी कोस से जादा लोग तैकरते हैं ये सफ़र इन देशों के अभी भी दो हजार प्रभासी हैं लापता यूरोपेन यूनियन का दावा नेजेर के आपदस्ते राश्पती मोहमद बजूम और उनके परिवार को बहुत खरापर सित्यों में रखा गया है नजर्बंद यूने इनकी दतकाल रिहाय की कीमाग मोहमद बजूम को पिछले महीने हुए तक ता फलट में हटाये गया था पदसे इनमें से कुछ एहम ख़बरों की चर्चा आज पीवीस दुनिया में मध्यप्रदेश में इसी साल विधानसबाद चुनाफ होने वाले हैं वहां करीब साथ फीसे दी मतदाता मुस्लमान है क्या है राज्य की राजनीती में मुसलमानों की मौजूद अस्तिती यही जानने की कोशच करेंगे आज कावस्टोरी में मध्यप्रदेश की विधानसबाद में पिछले चार दशकों से मुसलमान विधायकों की तादा दिन बदिन घटी जा रही है हाना की 1985 के विधानसबाद के चुनावों में सदन में कुल साथ मुसलमान विधायक चुन कर आए थे मुसलमानों की अच्छी खासी आबादी है इस एहतिहासिक शहर में मुसलमान मद्दाताओं का वोट बहुत माइने भी रखता है और शहर की तीन से चार सीटों पर ये समुदाए निरनाएक भूमिका निभाता है साड़े साथ करोड की आबादी वाले मद्दाप्रदेश में मुसलमान साथ प्रतिशत के आसपास है लेकिन कई ऐसी सीटे हैं जहां पर मुसलमानों के वोट निरनाएक हैं इसके बावजूद प्रदेश की विधान सभा में समाज के इस तपके का प्रतिनिधित्व घटता ही चला जा रहा है और इनके मुद्दे गौन होते जा रहे हैं 1993 में जब पहली बार दिक्विजण सिंग मुख्यमंत्री बने थे उस विधान सभा में एक भी मुसल्मान विधायक चुनकर नहीं आया फिर 2008 में और 2013 में एक-एक मुसल्मान विधायक 230 सदस्यों वाले विधान सभा में चुनकर आया और जो दल है, राजनेतिक दल, चूँके बाइपोलर कंटेस्ट है, यहाँ पर दो ही राजनेतिक दल है, इसलिए उनके इशूस पर और उनके प्रतिमें धिद्व को कोई तरजी नहीं दी जाती है। कली एक लेडी आई थी, वो बता रही थी, स्कॉलरशिप्स से हम बच्चों को पढ़ाते थे, लेकिन लास्ट यर से स्कॉलरशिप्स भी मुस्लिम बच्चों की बंद हो गई, तो वो ना बस अफॉर्ट कर पाते, ना एजुकेशन अफॉर्ट कर पाते, तो हमारे लिए आवा कौन इठाएगा, मुस्लिम लेडी इसके लिए आवाज कौन इठाएगा, इस बात को लेकर राजिके प्रमुक्विपक्षिदल यानी कॉंग्रिस पर ही जादा उंगले उट रही हैं, अब संगठन के वर्ष नेताओं के बीच से बगावत के सुर उटने लगे हैं, वर्ष मेरी कोई वकात नहीं है, सन 72 से 1972 से मैं AICC का इलेक्टेड मेंबर था, इस बार मेरा नाम गाइब कर दिये गया है, तो मसल्मानों की कोई टेकिन फर गरंटेट, कि कहा जाएंगे, मतलब इनकी वकात क्या है, मतलब जखमार के मेरा पास आएंगे, और मैंने सोचा है इसके ख मसल्मान नेताओं को मुसलिम बहुल इलाके से टिकेट मिलना भी मुश्किल हो गया है, ये लोग बैसिकली कोई हाट मुसलिम सपोर्ट बैस नहीं थी, इविन कांगे इसकी लीडर्शिप भी, वो खुद मसल्मानों के लीडर बनना चाहते हैं, बहुत लोग, बहुत लोग म पुराने नेताओं की बगावत और उनके आरोपों से घिरी कॉंग्रिस अब बचाओं की मुद्रा में दिख रही है राजनितिक विशलेशकों का भी मानना है कि कॉंग्रिस की सरकार में अगर किसी मुसल्मान वधायक को मंत्री भी बनाया जाता है, तो उन्हें मामुली विभाग ही दिये जाते हैं मुसल्मानों का जो राइदिति के बेंग जो हाशिये पर होना वो केबल भाजपा या भाजपा प्रशासित प्रदेश में नहीं सीमें थे, बैलके कॉंग्रेस और कॉंग्रेस राज्ये में भी उनको प्रियाप्त जो है रिमिटेशन नहीं मिलता है इस चुनावी महाल में भारती जनता पार्टी भी कॉंग्रेस में चल रही बगावत का लाब लेने की हर कोशिश कर रही है इसकी शुरुआद उसने नगरिये निकाय चुनाव से कर दी है एक कबजा जैसा जखे सकते हैं कॉंग्रेस पे रहा तो हमने करीब 400 टिकेट आप मान के चलिए दिये थे पारशदों के उसमें से लगबग 100 जीत कराएं मुसल्मान ये 400 टिकेट हमने मुसलिम बस्तियों में दिये जिनोंने कई हिंदू उमीदवारों को हरा कराएं हैं और सो हैं इनकी संक्या, सो पारशद तो आप भानकर चलिए हमारे लिए उत्सा जनक है कि हम बिना तुस्टी करण के संतुस्टी करण कैसे कर सकते हैं 230 सदस्यों वाली मध्यप्रदेश की मौजूदा विधान सभा में सिर्फ दो मुसल्मान विधायक चुनकराए हैं इनमें से एक हैं आरिफ मसूद जिन्होंने भारती जनता पार्टी के दावों पर परटवार किया बीजेपी ने मुसल्मानों को वहाँ टिकेट दिया जहां मुसलिम पापॉलेशन अच्छी खासी थी और वहाँ पर कॉंग्रेज ने मुसलिम्स को ना देकर एक हिंदू केंड़ेट को सामने लाए तो बीजेपी ने उसका भरपूर फायदा उठाया तो दाहर है कि मुसलिम वोट को अपनी नुमाइंद की जाती भी दिखी तो उन्होंने वोट शिफ्ट कर दिया उसमें आप बीजेपी की जीत नहीं मालेंगे बाराल बीजेपी ने रिप्रेजेटेशन अगर देना होता तो अभी देना नगर निकम छोड़ें अभी विधान सभा हम बताएं कहां दे रहा है टिकेट कितने टिकेट दे रहा है वर्ष 2011 में हुई जंगर्णा के हिसाब से मध्र प्रेश की साड़े साथ करोड की आबादी में मुसल्मानों की जंसंख्याब 38 लाग से भी जादा बताई जाती है विधान सभा की 25 ऐसी सीटे हैं जहां मुसल्मानों की बड़ी आबादी है और उनका मत उम्मीदवार की जीत और हार को प्रभावित कर सकता है आरोप ये भी लगाय जा रहे हैं कि वर्ष 2002 में प्रदेश में कॉंग्रिस के ही शासनकाल में हुए परिसिमन में कई सीटों को इस तरह पुनर गठित किया गया है जिसकी वजह से मुसल्मानों की आबादी का भी बटवारा हो गया और समुदाय के वोटों का महत्व कम होता चला गया आज ये खुद को प्रदेश की राजनीती में हाश्य पर पा रहे हैं खबर अमेरिका के हवाई द्वीब से हवाई में मावी द्वीब के अधिकारियों का कहना है कि जंगर में लगी विनाशकारी आग से हुए नुकसान की भरपाई में काई साल और अर्बो डॉलर लगेंगे आग लगने की वज़ा से कम से कम 55 लोग मारे जा चुके हैं और लगबग 1000 से जादा लोग लापता हैं देखे बीबी से समबादा था नूमिया इकबाल की रिपोर्ट हवाई दीब के जादा तरहे से अब तबाह हो चुके हैं ये पाइलिट अपनी आँखो पर विश्वास नहीं गर पा रहे लाहेना का एतिहासिक शहर लगभग खत्म हो चुका है मंगलवार को आग की शुरुआत हुई तूफानी हवाओं ने इसकी तीवरता को और बढ़ा दिया और ये फैलती चली गई व्यस्त सडकों पर खड़ी कारों को अपनी जद में ले लिया और एतिहासिक इमारतों की जगए अब मलबे के धेर से निकलते धूएं हैं शहर में बचे किसी भी शक्स के लिए संदेश स्पष्ट है बाहर निकलो अगर कोई अभी भी यहाँ है आग फ्रंट स्ट्रीट तक पहुँच गई है जाने का समय हो गया है पिछले महीने और कल की साटलाइट तस्वीरे तबाही की कहानी बया करती हैं यह कुछ ऐसा है जैसा आप युद शेतर में देखते हैं जब आग का तूफान आया मैं डॉक से बाहर निकलने वाला आखरी व्यक्ती था मैं बीच की ओर भागा मैं दक्षिन की ओर भागा रास्ते में मैं जिसकी भी मदद कर सकता था उसकी मदद की आपको पता होना चाहिए कि आप क्या नहीं कर सकते अभी भी पानी में और समुद्र में शव तैरते हुए मिलते हैं हम कल रास से लोगों को बाहर निकाल रहे हैं और मुझे लगता है कि हमें जिस तरह की सहायता की जरूरत है वो हम तक पहुच नहीं पा रही है तीन बजे हमें फोन आया बाहर निकलो वो एक पडोसी की आवास थी और आसमान लाल था इसलिए मैंने अपने तीनों बच्चों को पकड़ लिया और मेरे एक दोस्त का बच्चा भी हमारे साथ रह रह रहा था चारों बच्चों को मैंने कार में डाला पोलिस अधिकारी घर घर जाकर लोगों को सुरक्षे स्थानों पर ले जा रहे थे और ये वास्तव में ड़ावना था राष्टपती का कहना है कि मदद आ रही है अमेरिकी सेना अब सक्रिय हो गई है और द्वीप पर लगी आग पर काबू पाने की कोशिश कर रही है एक राज्य जिससे प्रशान्त महसागर का स्वर्ग कहा जाता था अब वो स्वर्ग तबाह हो गया है सपने को पूरा करने की और बढ़ते आखरी कदम जॉन गुडविन, किशा शहाफ और एना मायर्स की मा बेटी जोडी यूनिटे स्पेस्शिप की तरफ जा रही है स्थाने समय नुसार साढ़े आठ बजे वो रवाना हुए यही वो चीज है जिसकी बात हो रही है स्पेस्शिप यूनिटी धर्ती से 50 मील की दूरी पर अपनी दूरतम बिंदू पहुचा तीन मिनट तक इन लोगों को वैसी वेटलेसनेस महसूस हुई और उन्होंने प्रित्वी का ऐसा नजारा देखा जो हमारे एस्टरनाट्स को ही महसूस हो पाती है आप चीज़ों से उतने ज़्यादा जुड़े होते हैं जितनी आपने उम्मीद भी नहीं की होती जैसे एक टीम का हिस्सा महसूस करना, एक शिप का हिस्सा होना, एक ब्रहमान का हिस्सा होना, ये बहतरीन था और जैसे ही स्पेशिप यूनिटी न्यू मैकसिको के रेगिस्तान में उत्रा लोगों ने राहत ली स्पेश टूरिजम के खशेतर में ये एक मील का पत्थर है खासकर जो इसका खर्च उठा सकते हैं फिलहाल इस यात्रा के टिकट के कीमत चार लाख डॉलर यानी करिब तीन करोड तीस लाख रुपए है इस घाटी के नाम से जुड़े कई मितकों में से एक ये भी है कि ये हिंदु भगवान गणेश के नाम पर रखा गया है और कुछ इतिहासकारों का माना है कि ये घाटी गुप्त सामराज्य का हिस्सा रही है देखे पाकिस्तान से BBC समवादाता ज्याओदीन श्राह की रपोर्ट अंधेरी पत्थरीली सड़कें और पत्थरों से बनी संरचनाई गणेश घाटी शांदार और विशाल कारा कुरम परवतमाला से घिरी हुई है गणेश के ला नाम का इह प्राचीन शहर एक हजार सालों से भी अधिक पुराना है ये एक गलाबंद गाओं है अंग्रेजों के आने से कबल ये गिल्कित बल्जिस्तान का रीजन छोटे छोटे आजाजास स्टेट्स में मनकसिम था इसका बेक सेट पीछे दरिया की तरफ का जो हिस्सा था पिलकुम 90 डिग्रीज पे खड़े देवार की तरह कच्छा क्लिफ था और किसी के लिए वहाँ से अंदर दाखिल होना मुम्किन नहीं था यानि कुद्ची तोर पे महफूस था और सामने से उन्होंने उन्ची फसील बनाई फसील के साथ 14 वाश्टावर तामीर किये यह वाश्टावर बंकर का काम देते थे मोर्चे का काम देते थे गाउं के नाम को लेकर कई मिथख है व्यापक रूप से माना जाता है कि गणीश शब्द स्थान्य बुरुशास की भाशा से लिया गया है और इसका मतलब है सोना या चौराहे परिस्थित एक जगे हालांकि विशिशग्यों का मानना है कि इस बात को पूरी तरह से खारज भी नहीं किया जा सकता कि इस गाउं का नाम हिंदू भगवान गणीश के नाम पर रखा गया होगा इस गाउं का अस्थापत्य खास है लेकिन समय के साथ आए बाढ़, नए निर्मान, उदासीनता और समय के साथ हुई तूट भूट ने महत्वपूर्ण हिस्सों को नश्ट कर दिया है गिलगित बलतिस्तान में गणीश यात्रियों के लिए मुख्या कर्शनों में से एक है कुछ एक्टिविस्ट निर्मान पर रूख लगाने की मांग कर रही है गणीश तक परेटकों की पहुँच काफी आसान है क्योंकि यह स्थित है कारा कोरम हाईवे पर जो पाकिस्तान को चीन से जोड़ता है फीडबाक देने के लिए आप मुझे ट्वीट का सकते हैं आडपायल भुयन पर पर चाल mean आपायल इना की यह स्थित है कारी पर जोफ्य पर ज व्मैन से